Hello friends, and Industrial Pharmacy one B P five zero two T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट फाइव में अपने एक और Cosmetic Preparation Tooth Paste के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग Tooth Paste के इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे, Tooth Paste के अंदर क्या आइडियल प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए उसके बारे में बात करेंगे, Tooth Paste के Formulation के बारे में बात करेंगे कि इसमें हम लोग कौन-कौन से इंग्रेडिएंट को ऐड करते हैं और Tooth Paste को हम लोग किस तरह से प्रिपेयर करते हैं, इसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर मेहताब सिंह, तो चलिए शुरू करते हैं।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Dr. PKS and Dr. MPS Classes को और करें अपने B.Pharm D.Pharm का सपना साकार। Download the app now.
तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारे Tooth Paste है उनके बारे में बात करते हैं तो जो हमारा Tooth Paste है इसको हम लोग, अ, हर दिन कम से कम दो बार तो यूज़ करते ही हैं। तो अगर हम लोग Tooth Paste के बारे में बात करें तो जो हमारे अलग-अलग प्रकार के डेंटिफ्राइसेस होते हैं, हमारे अगर बात करते हैं डेंटिफ्राइसेस क्या होते हैं तो ये हमारी ऐसी ओरल प्रिपरेशन होती हैं जिनको हम लोग अपने टीथ के ऊपर अप्लाई करने का काम करते हैं, या सिंपली कह सकते हैं कि हमारी जितनी भी ओरल प्रिपरेशन है जिनको हम लोग अपने दांतों पे अप्लाई करते हैं वहाँ पे उसके क्लीनिंग एक्शन के लिए या वो जो हमारे वो थेरेप्यूटिक जो और पर्पजेज हैं उनके लिए अगर हम लोग, अ, कोई भी ओरल प्रिपरेशन को टीथ के ऊपर अप्लाई करते हैं तो वो फिर सिंपली हमारा डेंटिफ्राइसेस यहाँ पे कहलाता है। और हमारे जितने भी डेंटिफ्राइसेस होते हैं उनमें जो सबसे पॉपुलर हमारी प्रिपरेशन है वो सिंपली हमारा Tooth Paste होता है। अधिकतर लोग Tooth Paste को यूज़ करना प्रेफर करते हैं। तो अगर हम लोग Tooth Paste की आइडियल प्रॉपर्टी के बारे में बात करते हैं तो जो हमारी सबसे पहली प्रॉपर्टी Tooth Paste के अंदर होनी चाहिए कि ये हमारे जो टीथ हैं उनको वहाँ पे एडिक्वेटली हमें क्लीन करते हुए देखने को प्राप्त होने चाहिए, इतना वो कैपेबल होने चाहिए कि वो हमारे जो टीथ हैं उनको अच्छे से वहाँ पे क्लीन कर सकें। और अगर हम लोग बात करें तो ये हमारे अगर टीथ पे फूड के पार्टिकल्स वगैरह है, प्लेग वगैरह है या किसी भी प्रकार का स्टेन दाग वगैरह है तो वहाँ पे उसको इफेक्टिवली रिमूव करने के लिए कैपेबल होना चाहिए। उसके बाद में अगर अगली प्रॉपर्टी के बारे में बात करें तो जो हमारे डेंटिफ्राइसेस होते हैं उनमें हम लोग एब्रेसिव एजेंट्स को यूज़ करते हैं। ये हमारे छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं जो कि हल्के से हमारे दांतों को घिसने का काम इस प्लेस पे करते हैं। तो इसकी जो हमारे, हमारे डेंटिफ्राइसेस हैं जिनमें हम लोग एब्रेसिव एजेंट को यूज़ करते हैं उसकी जो हमारी एब्रेसिव प्रॉपर्टी होनी चाहिए वो एक स्टैंडर्ड लिमिट के हमें अंडर देखने को प्राप्त होनी चाहिए, उसके अंदर ही उसकी जो एब्रेसिव प्रॉपर्टी है वो होनी चाहिए। अगर उसकी एब्रेसिव प्रॉपर्टी काफ़ी ज़्यादा होगी तो वो हमारे जो होते हैं इनेमल और हमारे डेंटिन्स हैं उनमें हमें उसका हार्मफुल इफेक्ट देखने को प्राप्त हो सकता है। उसके बाद में अगर अगली प्रॉपर्टी के बारे में बात करें तो ये हार्मलेस होने चाहिए, नॉन टॉक्सिक होने चाहिए और ये हमारा माउथ में किसी भी प्रकार का इरिटेशन इससे हमें होते हुए देखने को प्राप्त नहीं होना चाहिए। अगर हमारा जो बक्कल केविटी है, ओरल केविटी है, उसमें किसी भी प्रकार का अगर अल्सर भी है तो उस कंडीशन में भी वहाँ पे हमें किसी भी प्रकार का Tooth Paste से इरिटेशन होते हुए देखने को प्राप्त नहीं होना चाहिए। उसके बाद अगर अगली प्रॉपर्टी के बारे में बात करें तो जब हम लोग Tooth Paste को स्टोर करते हैं तो उस कंडीशन में भी उसकी फ्लो प्रॉपर्टी हमें प्रॉपरली मेंटेन रहते हुए देखने को मिलनी चाहिए। मीन्स अगर जो हमारा Tooth Paste है जब वो मैन्युफैक्चर होके मार्केट में आता है तो उस कंडीशन में अगर वो वहाँ पे काफ़ी टाइम तक भी रखा रहे तो उस कंडीशन में भी उसकी जो फ्लो प्रॉपर्टी है वो ख़राब नहीं होनी चाहिए। कस्टमर जब भी उसको वहाँ पे करे यूज़ तो वो आसानी से ट्यूब से हमें बाहर निकलते हुए देखने को प्राप्त होना चाहिए। उसके बाद अगर हम लोग अगली प्रॉपर्टी के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जब भी हम लोग Tooth Paste को यूज़ करें, अप्लाई करें अपने माउथ पे, तो एक हमें उसका प्लीजेंट इफेक्ट देखने को प्राप्त होना चाहिए, एक उसका जो कूलिंग सेंसेशन है वो हमें देखने को प्राप्त होना चाहिए और वहाँ पे रिफ्रेशिंग जो सेंसेशन है वो हमें अपने माउथ में होते हुए देखने को प्राप्त होना चाहिए। तो जब भी हम लोग Tooth Paste को अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे एक हमें अच्छी जो स्मेल है वो देखने को मिलती है, हमारा जो माउथ है वो हल्का कूल भी हो जाता है और एक रिफ्रेशिंग सेंसेशन हमें होते हुए देखने को प्राप्त होती है। तो ये सब प्रॉपर्टी हमारे जो Tooth Paste है उसके अंदर बेसिकली होनी चाहिए। उसके बाद में अगर हम लोग इसकी अंतिम प्रॉपर्टी के बारे में बात करें तो ये यहाँ पे इकोनॉमिकल होना चाहिए, मीन्स इसकी कॉस्ट ज़्यादा हाई यहाँ पे नहीं होनी चाहिए, जिससे कि जो हमारे होते हैं कॉमन पीपल्स वो उसको वहाँ पे फ्रीक्वेंटली और यहाँ पे वो रेगुलरली उसको अधिक से अधिक जो है उपयोग करें, ऐसी उसकी कॉस्ट वहाँ पे होनी चाहिए। तो अगर उसकी कॉस्ट प्रॉपर होगी तो जो हमारे कॉमन पीपल्स हैं उसको वो वहाँ पे अच्छे से जो है उपयोग करेंगे। जितना ज़्यादा उसको उपयोग वो करेंगे उतना ही ज़्यादा हमारे प्रोडक्ट की सेल हमें देखने को प्राप्त होगी और हमारी कंपनी की ग्रोथ उतनी ही ज़्यादा होगी। अब हम लोग यहाँ पे Tooth Paste का जो हमारा Formulation है कि इसमें हम लोग कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स को ऐड करते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट एजेंट है वो हमारे एब्रेसिव एजेंट्स यहाँ पे होते हैं। तो जो हमारे एब्रेसिव एजेंट हैं इनको हम लोग पॉलिशिंग एजेंट के नाम से भी इंडिकेट करते हैं। तो जो हमारे एब्रेसिव या पॉलिशिंग यहाँ पे एजेंट होते हैं उनको हम लोग अपने जो टीथ हैं उनको सिंपली वहाँ पे करने के लिए पॉलिश या अगर उसमें फूड पार्टिकल्स वगैरह हमारे टीथ की जो सरफेस है उसके ऊपर आके एक तो वो चिपक गए हैं तो उसको वहाँ पे रिमूव करने के लिए भी हम लोग एब्रेसिव एजेंट्स को बेसिकली यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो इनको हम लोग अपने दांतों को पॉलिश करने के लिए भी और अगर उसमें कुछ पार्टिकल्स वगैरह आके उसकी सरफेस पे अगर चिपक जाते हैं तो उनको भी रिमूव करने के लिए हम लोग एब्रेसिव एजेंट्स को यूज़ करते हैं। और ये हमारी जो टोटल Formulation होती है उसका अप्रॉक्सीमेटली 20 से 50% हम लोग एब्रेसिव एजेंट्स को अपने Tooth Paste में या जो भी हमारे अलग-अलग प्रकार के डेंटिफ्राइसेस हैं उनमें हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारे एब्रेसिव एजेंट हैं जिनको हम लोग अधिकतर अपने Tooth Paste में यूज़ करते हैं उनके एग्जाम्पल्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो हमारा सबसे पहला है वो हमारा है प्रेसिपिटेटेड कैल्शियम कार्बोनेट, इसको हम लोग यहाँ पे प्रेसिपिटेटेड चॉक के नाम से भी इंडिकेट करते हैं और ये हमें अपने मार्केट में अलग-अलग जो ग्रेड है, नंबर ऑफ ग्रेड्स में अवेलेबल देखने को प्राप्त होता है। तो वहाँ पे एज पर द रिक्वायरमेंट हम लोग अपने रिक्वायर्ड ग्रेड का जो हमारा प्रेसिपिटेटेड चॉक है या प्रेसिपिटेटेड कैल्शियम कार्बोनेट है उसको अपने टूथपेस्ट के प्रिपरेशन में यूज़ कर सकते हैं। और इनकी जो डेंसिटी यहाँ पे है, पार्टिकल साइज वगैरह है, इनका जो स्पेसिफिक सरफेस एरिया है और इसकी जो क्रिस्टलाइन फॉर्म है वो भी हमें अलग-अलग मार्केट में देखने को प्राप्त होती है। तो एज पर द रिक्वायरमेंट हम लोग यहाँ पे उसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हम इस चीज़ का भी ध्यान रखते हैं कि अगर जो हमारा ग्रेड है वो काफ़ी कॉस्टली होगा तो अननेसेसरली हमारे प्रोडक्ट की कॉस्ट यहाँ पे इंक्रीज होगी। तो एज़ पर द रिक्वायरमेंट और एज़ पर our जो हमारा प्लान है कि हमें अपने टूथपेस्ट की कॉस्ट क्या रखनी है, हम लोग अलग-अलग ग्रेड के जो हमारे यहाँ पे होते हैं प्रेसिपिटेटेड कैल्शियम कार्बोनेट उनको यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग जो हमारा अगला यहाँ पे है एब्रेसिव एजेंट उसके बारे में बात करते हैं तो वो हमारे यहाँ पे होते हैं फॉस्फेट ऑफ कैल्शियम। तो जो हमारे कैल्शियम के फॉस्फेट्स हैं उनको भी हम लोग एब्रेसिव एजेंट्स की तरह अपने टूथपेस्ट में यूज़ करते हैं। तो अगर जो हमारे यहाँ पे फॉस्फेट्स ऑफ जो कैल्शियम है उनके एग्जाम्पल्स के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे होता है वो डाई कैल्शियम फॉस्फेट है जिसको हम लोग डीसीपी से इंडिकेट करते हैं, उसको भी हम लोग इस प्लेस पे उपयोग इस प्लेस पे करते हैं। ये हमारा यहाँ पे वो डाईहाइड्रेट फॉर्म में हमें देखने को प्राप्त होता है और इसको हम लोग अधिकतर अपने टूथपेस्ट में यूज़ करते हैं। इसके जो और एग्जाम्पल हैं वो हमारा है वो ट्राइवो कैल्शियम फॉस्फेट को भी हम लोग इस प्लेस पे उपयोग हम लोग करते हैं। वो कैल्शियम जो हमारा होता है पायरोफॉस्फेट वगैरह उनको भी हम लोग यहाँ पे एब्रेसिव एजेंट्स की तरह अपने टूथपेस्ट में यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो इसका हमारा अगला है एग्जाम्पल वो है हमारा डेंटल ग्रेड जो हमारे सिलिका होते हैं या जो हमारे होते हैं सिलिका के पॉलीमर्स होते हैं उनको भी हम लोग अपने टूथपेस्ट में एज ए एब्रेसिव एजेंट्स यहाँ पे उपयोग हम लोग यहाँ पे वो कर सकते हैं। ये भी हमें जो हमारे यहाँ पे हो तो वो सिलिका के जो हमारे पॉलीमर्स वगैरह हैं अगर उनके बारे में बात करें तो ये हमें दो फॉर्म में अवेलेबल देखने को प्राप्त होता है। एक फॉर्म हमारा यहाँ पे होता है that is called the abrasive जो हमारा वो सिलिका है वो यहाँ पे होता है और जिसको हम लोग इस प्लेस पे जो हमारा वो जीरो जेल्स है उसके नाम से इंडिकेट हम लोग करते हैं। और जो हमारा दूसरा फॉर्म इसका है वो हमारा है थिकनिंग जो सिलिका है उसको भी हम लोग यहाँ पे जो उपयोग करते हैं। ये हमारे क्रीम की कंसिस्टेंसी को बढ़ाने का इस प्लेस पे काम करता है और इसको हम लोग जो हमारे होते हैं एरोजेल्स उनके नाम से इंडिकेट करते हैं। अब हम लोग जो हमारा अगला कंपोनेंट है जिसको हम लोग अपने टूथपेस्ट में यूज़ करते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो है हमारा फोमिंग एजेंट और सर्फेक्टेंट। तो अगर हम लोग जो फोमिंग एजेंट है उनके बारे में बात करते हैं तो जो हमारे यहाँ पे टूथपेस्ट वगैरह हैं उनकी क्लीनिंग की प्रॉपर्टी को बढ़ाने के लिए कि वो हमारी क्लीनिंग को और अच्छा करे, हम लोग यहाँ पे जो फोमिंग एजेंट है या जो हमारे सर्फेक्टेंट हैं उनको बेसिकली हम लोग यूज़ करते हैं। ये यहाँ पे इस प्लेस पे क्या करते हैं कि जो भी हमारा टीथ के ऊपर जो हमारे मटेरियल वहाँ पे चिपक जाते हैं और जो हमारा वहाँ पे होता है एनिमल, या हम कह सकते हैं कि जो हमारे जो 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 हमारे टीथ का आउटर जो सरफेस होता है उसके ऊपर जो हमारे मटेरियल वहाँ पे अडहर्ड होते हुए देखने को प्राप्त होते हैं, तो उनके बीच की जो हमारी इंटरफेशियल टेंशन है उसको बेसिकली हमारे ये सर्फेक्टेंट रिड्यूस करने का काम करते हैं। और यहाँ पे अगर बात करें तो ये हमारे टीथ की जो होती है वेटिंग प्रॉपर्टी उसको भी बढ़ाने का इस प्लेस पे एक तरह से काम करते हैं, जिससे कि हमारा जो एब्रेसिव एक्शन है वो इंक्रीज होते हुए हमें वो देखने को प्राप्त होता है और यहाँ पे हमारी क्लीनिंग बेसिकली इन्हेंस होते हुए देखने को प्राप्त होती है। तो ये क्या करते हैं कि ये हमारा जो वहाँ पे जो भी हमारा सब्सटेंस है, मटेरियल है, वो हमारे अगर दांतों के ऊपर आके इकट्ठा हो गया है तो उसको वहाँ पे सिंपली वेट करने का एक तरह से काम करते हैं। तो जब वो वहाँ पे प्रॉपरली वेट हो जाता है तो उसकी इंटरफेशियल टेंशन हमें कम होते हुए देखने को मिलती है और वहाँ पे हमारा एब्रेसिव एक्शन, हमारे एब्रेसिव जो एजेंट्स हैं उनका एब्रेसिव एक्शन भी हमें अच्छा होते हुए देखने को मिलता है और जिसके कारण कि हमारे टीथ की क्लीनिंग हमें यहाँ पे बेसिकली अच्छी होते हुए देखने को प्राप्त होती है। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारे सर्फेक्टेंट हैं उनके एग्जाम्पल्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग जो हमारा सोडियम लॉरिल सल्फेट है उसको एज ए सर्फेक्टेंट अपने टूथपेस्ट में यूज़ करते हैं। 0.5 से 2% की कंसंट्रेशन में इसको हम लोग यहाँ पे उपयोग जो है कर सकते हैं। और जो हमारा अगला है that is called the sodium lauryl, जो हमारा वो सैक्रोसिनेट है, अगर इसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारा एक ऐसा सर्फेक्टेंट है जिसको हम लोग अधिकतर जो हमारे ओरल प्रोडक्ट्स होते हैं उनमें यहाँ पे बेसिकली हम लोग यूज़ करते हैं, क्योंकि ये कम हार्मफुल हमें देखने को प्राप्त होते हैं। उसके बाद अगर हम लोग अगले कंपोनेंट के बारे में बात करें तो वो हमारे सिंपली जो ह्यूमेक्टेंट्स हैं वो होते हैं। ये हमारा जो वहाँ पे क्रीम है उसका जो मॉइस्चर कंटेंट है उसको बचा के रखने का बेसिकली काम करते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो यहाँ पे टूथपेस्ट है उसका वहाँ पे रैपिड जो ड्राइंग है उसको सिंपली प्रिवेंट करने का ये इस प्लेस पे यहाँ पे काम करते हैं। और ये इस प्लेस पे क्या करते हैं कि जो हमारा टूथपेस्ट है उसका जो हमारा प्लास्टिसिटी है उसको इन्हेंस करने का, इम्प्रूव करने का भी यहाँ पे काम करते हैं कि जो हमारा वहाँ पे है एक तरह से वो टूथपेस्ट है उसकी जो प्लास्टिक, जो उसकी प्लास्टिसिटी की प्रॉपर्टी है उसको यहाँ पे इन्हेंस इस प्लेस पे करते हैं। अगर इसके एग्जांपल्स के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे होता है सॉर्बिटॉल हमारा वो 70 है, उसको भी हम लोग एज ए ह्यूमेक्टेंट अपने टूथपेस्ट में यूज़ करते हैं। ग्लिसरीन को भी हम लोग एज ए जो हमारा आ, हम कह सकते हैं कि ह्यूमेक्टेंट अपने टूथपेस्ट में यूज़ करते हैं। और जो हमारा होता है यहाँ पे वो कह सकते हैं प्रोपाइलिन ग्लाइकॉल है, इसको भी हम लोग एज ए ह्यूमेक्टेंट अपने टूथपेस्ट में यूज़ करते हैं। उसके बाद में अगर अगले कंपोनेंट के बारे में बात करें तो ये हमारे जो जेलिंग एजेंट्स हैं या इसको हम लोग बाइंडिंग एजेंट के नाम से भी इंडिकेट करते हैं, उनको भी हम लोग टूथपेस्ट में काफ़ी हद तक यूज़ करते हैं। तो अगर हम लोग बाइंडिंग एजेंट्स के बारे में बात करते हैं तो ये इस प्लेस पे क्या करता है कि जो हमारे सॉलिड जो कंटेंट है जो कि हमारे Tooth Paste में होता है और जो हमारा वहाँ पे लिक्विड कंपाउंड्स हैं उनको एक साथ होल्ड करने का यहाँ पे एक तरह से वो काम करता है। और ये हमारा जो पेस्ट है उसको स्मूथ बनाने का भी बेसिकली यहाँ पे हम कह सकते हैं कि काम करता है। तो आसान तरीके से कहें तो जब भी हम लोग Tooth Paste को प्रिपेयर करते हैं तो हमारे कुछ इंग्रेडिएंट सॉलिड फॉर्म में होते हैं, कुछ इंग्रेडिएंट लिक्विड फॉर्म में होते हैं। तो उनको आपस में होल्ड करने के लिए, उनको आपस में वहाँ पे बाइंड रखने के लिए हम लोग बाइंडिंग एजेंट्स को यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो अगर इसके एग्जाम्पल्स के बारे में बात हम लोग बात करते हैं तो जो हमारा कार्बोक्सी मेथिल हमारा सेलुलोज है उसको हम लोग जो कि हम लोग सी एम की सी एम सी के नाम से इंडिकेट करते हैं, उसको यहाँ पे हम लोग उपयोग करते हैं। हमारा सोडियम जो होता है वो कार्बोक्सी मेथिल सेलुलोज है, उसको भी हम लोग इस प्लेस पे एज ए बाइंडिंग एजेंट या हम कह सकते हैं जेलिंग एजेंट की तरह हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। और जो हमारा होता है यहाँ पे हाइड्रोक्सी हमारा एथिल जो सेलुलोज है उसको भी यूज़ करते हैं। और जो हमारा होता है वो सेलुलोज ईथर्स वगैरह है उनको भी एज ए बाइंडिंग एजेंट हम लोग अपने Tooth Paste में यूज़ करते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं जो हमारा अगला इंग्रेडिएंट है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो हमारा स्वीटनिंग एजेंट यहाँ पे होते हैं। तो जब भी हम लोग Tooth Paste को यूज़ करते हैं तो हमें एक मीठा सा वहाँ पे एहसास होता है। अगर उसका टेस्ट ख़राब होगा, उसका टेस्ट अगर तीखा होगा तो लोग उसको यूज़ करना अवॉइड यहाँ पे करेंगे। तो इसके लिए हम लोग स्वीटनिंग एजेंट को बेसिकली यहाँ पे जो है उपयोग करते हैं। ये हमारा जो Tooth Paste है उसका जो हमारे स्वीटनिंग प्रॉपर्टी है उसको इम्प्रूव करने का काम करता है, अच्छा करने का इस प्लेस पे काम करता है। और जो इंग्रेडिएंट्स हम लोग अपने Tooth Paste में यूज़ करते हैं लाइक जो हमारे वो सर्फेक्टेंट वगैरह हैं और जो बाइंडिंग एजेंट है और भी जो एजेंट है, अगर उनका टेस्ट अगर ख़राब है तो उसको भी कवर करने के लिए, मास्क करने के लिए हम लोग यहाँ पे स्वीटनिंग एजेंट को यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला यहाँ पे कंपोनेंट है वो हमारे फ्लेवरिंग एजेंट बेसिकली यहाँ पे होते हैं। तो यहाँ पे हम लोग अपने Tooth Paste को एक अच्छा फ्लेवर भी देने का यहाँ पे बेसिकली काम करते हैं। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करें तो यहाँ पे ये जो हमारे हम कह सकते हैं कि जो हमारे एडिबल ऑयल्स वगैरह होते हैं उनका जो मिक्सचर है उसको भी हम लोग एज ए फ्लेवरिंग एजेंट अपने Tooth Paste में अधिकतर यहाँ पे उपयोग करते हैं। अगर उनके अंदर जो हमारा होता है स्परमिंट है या जो हमारा वो होता है वो पिपरमिंट ऑयल है, अगर वो उनके अंदर एक जो मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट है उसकी तरह अगर होता है तो उन जो हमारा एडिबल ऑयल्स हैं उनके मिक्सचर को हम लोग अपने Tooth Paste में यहाँ पे जो है उपयोग एक तरह से करते हैं। और अगर हम लोग जो हमारे और कंपोनेंट हैं अगर उनके बारे में बात करें तो जो हमारा वो थाइमॉल है, हमारा यहाँ पे होता है जो होता है एनिथॉल है, या जो हमारा होता है यहाँ पे यूकेलिप्टॉल है, या हमारा जो होता है एनीज ऑयल है, या हमारा विंटर ग्रीन है, इन सबको भी हम लोग अपने Tooth Paste में एज ए फ्लेवरिंग एजेंट यहाँ पे यूज़ करते हैं अपने फ्ले अपने Tooth Paste को एक अच्छा फ्लेवर वहाँ पे देने के लिए। अगर हम लोग अपने अगले कंपोनेंट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग अपने Tooth Paste में जो कलरिंग एजेंट है उनको भी बेसिकली यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अधिकतर जो हमारे Tooth Paste हैं वो हमें वाइट कलर में ही देखने को मिलते हैं, लेकिन अगर हम चाहें तो कलरिंग एजेंट को भी वहाँ पे 0.01 1% की कंसंट्रेशन में अपने Tooth Paste में यहाँ पे हम लोग जो है ऐड कर सकते हैं अपने कस्टमर जो कंज्यूमर हैं उनको इन्फ्लुएंस बेसिकली करने के लिए, जिससे कि वो उसको ज़्यादा से ज़्यादा करें पसंद और उसको यूज़ करने का काम करें। उसके बाद में अगर हम लोग अगला जो कंपोनेंट है वो हमारे वाइटनिंग एजेंट जो होते हैं उनको हम लोग बेसिकली यहाँ पे जो है हम लोग उपयोग करते हैं। इसमें जो हमारा होता है वो होता है टाइटेनियम डाइऑक्साइड, उसको भी हम लोग एज ए वाइटनिंग एजेंट इसमें ऐड करते हैं। अपना जो Tooth Paste है उसमें इस प्लेस पे क्या करता है कि ये हमारा जो पेस्ट है उसकी जो वाइटनेस है उसको वहाँ पे इम्प्रूव करने का, अच्छा करने का एक तरह से काम करता है। उसकी जो हमारी होती कह सकते हैं ब्रिलियंस है या वाइटनिंग जो उसकी वाइटनेस है उसको यहाँ पे इम्प्रूव करने का बेसिकली काम करता है। अगर हम लोग इसके अगले कंपोनेंट के बारे में बात करें तो यहाँ पे हम लोग जो भी हमारा Tooth Paste है वो एक उसके अंदर हमें मॉइस्चर देखने को मिलता है, तो उस कंडीशन में वहाँ पे हमारे जो माइक्रोबियल ग्रोथ हैं वो हो सकते हैं, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए हम लोग अपने Tooth Paste में प्रिजर्वेटिव्स को भी ऐड करने का इस प्लेस पे काम करते हैं। यहाँ पे सिंपली हम कह सकते हैं कि जो हमारा Tooth Paste है उसकी जो सेल्फ लाइफ है उसको इम्प्रूव करने के लिए, अच्छा करने के लिए हम लोग यहाँ पे स्टेबिलिटी को मेंटेन करने के लिए हम लोग प्रिजर्वेटिव्स को इस प्लेस पे ऐड करते हैं। ये हमारे Tooth Paste के अंदर माइक्रोबियल ग्रोथ, माइक्रोबियल कंटामिनेशन होने से उसको बचाते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे है अंतिम कंपोनेंट उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारे जो थेरेप्यूटिक एजेंट्स वगैरह हैं उनको भी हम लोग अपने Tooth Paste में यूज़ करते हैं। अगर हम लोग जो हमारे मेडिकेटेड Tooth Paste है उनके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो भी हमारा होता है कह सकते हैं एडिशनल बेनिफिट्स हैं उनको प्रोवाइड करने के लिए बेसिकली हम लोग थेरेप्यूटिक एजेंट्स को यहाँ पे उपयोग करते हैं। इसमें जो हमारे होते हैं एंटी कैरीज हमारे एजेंट हैं उनको हम लोग यहाँ पे जो उपयोग करते हैं। जो हमारा फ्लोराइड के डेरिवेटिव्स हैं, जो हमारा यहाँ पे होता है, जो हमारा होता है एन ए एफ है, हमारा N A two F P O three है, इन सबको हम लोग यहाँ पे एंटी कैरीज एजेंट की तरह बेसिकली अपने Tooth Paste में यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो अगला कंपोनेंट है वो हमारा एंटी प्लेग जो एजेंट है वो इस प्लेस पे होते हैं। हमारा जो यहाँ पे होता है कह सकते हैं एंटी हमारा वो जो होता है टार्टर जो हमारा एजेंट है वो जो कि हमारा जो टीथ है उसका जो डिसकलरेशन है उसको प्रिवेंट करता है, उसको भी हम लोग इस प्लेस पे हम लोग यहाँ पे जो है यूज़ करते हैं। इसके एग्जाम्पल्स वगैरह आप लोग देख लीजिएगा, इनको याद कर लीजिएगा। इसका नोट्स की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। उसके बाद में जो हमारे अलग-अलग और भी हमारे यहाँ पे एजेंट्स हैं और भी हमारे यहाँ पे वो थेरेप्यूटिक एजेंट हैं उनको भी हम लोग अपने Tooth Paste में उसकी प्रॉपर्टीज़ को इंक्रीज़ करने के लिए बेसिकली हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो इस प्लेस पे जो भी हमारा वहाँ पे प्रिपरेशन है उसको हम लोग किस चीज़ के लिए बना रहे हैं, उसका हमें क्या उससे इफेक्ट लेना है, उसके अनुसार हम लोग अलग-अलग प्रकार के थेरेप्यूटिक एजेंट्स को अपने Tooth Paste वगैरह में यूज़ करते हैं।
तो अब हम लोग यहाँ पे Tooth Paste के मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में बात कर लेते हैं कि किन किन मेथड से हम लोग Tooth Paste को प्रिपेयर करते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला मेथड है वो हमारा ड्राई गम मेथड यहाँ पे कहलाता है। तो इसमें हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि नाम से इंडिकेटेड है ड्राई गम मेथड। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं कि जो भी हमारे यहाँ पे सॉलिड इंग्रेडिएंट हमारे Tooth Paste के Formulation में होते हैं, जो हमारा सर्फेक्टेंट है उसको छोड़ के जितने भी हमारे सॉलिड इंग्रेडिएंट वहाँ पे होते हैं उनको सबसे पहले हम लोग ड्राई मिक्स करने का काम करते हैं। उसको ड्राई फॉर्म में ही आपस में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अभी हम लोग सर्फेक्टेंट को उसमें से हटा देते हैं। उसके बाद में जो हमारे लिक्विड कंपोनेंट्स होते हैं उनको, जो हमारे वहाँ पे कह सकते हैं ह्यूमेक्टेंट है, हमारा वाटर वगैरह है, और भी जो हमारे वहाँ पे लिक्विड हमारे वो सब्सटेंस हैं उनको हम लोग इस प्लेस पे आपस में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और उसके बाद में फिर जो हमारा ड्राई मिक्स था उसके अंदर हम लोग उसको ग्रेजुअली थोड़ा-थोड़ा करके वहाँ पे ऐड जो है वो करते हुए जाते हैं। तो और इस कंडीशन में हम लोग जो हमारी मिक्सिंग की प्रोसेस है उसको हम लोग कंटिन्यूसली कैरी आउट उस प्लेस वो करते हैं। और जब हमारा वहाँ पे एक स्मूथ पेस्ट जब तक फॉर्म नहीं हो जाता है तब तक हम लोग उसको प्रॉपरली अच्छे से अपना जो हमारा लिक्विड कंपोनेंट है उसको थोड़ा-थोड़ा ऐड करते जाते हैं और उसको आपस में मिक्स अच्छे से हम लोग यहाँ पे जो है करते जाते हैं। उसके बाद में जब हमारा यहाँ पे जो पेस्ट है वो एक स्मूथ पेस्ट फॉर्म हो जाता है तो फिर हमारा जो यहाँ पे रिमेनिंग इंग्रेडिएंट है जो कि हमारा सर्फेक्टेंट था और भी जो हमारे और इंग्रेडिएंट हैं लाइक अगर बात करें तो फ्लेवरिंग एजेंट वगैरह है, उनको फिर हम लोग यहाँ पे अपने Tooth Paste में ऐड करते हैं और फिर उससे हम लोग एक होमोजीनियस पेस्ट वहाँ पे फॉर्म कर लेते हैं और इसको भी अच्छे से उसके अंदर हम लोग मिक्स कर देते हैं। यहाँ पे हम लोग वैक्यूम को भी अप्लाई वो कर सकते हैं। तो जब हम लोग इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो फिर उसके बाद में हम लोग हमारा Tooth Paste यहाँ पे प्रिपेयर हो जाता है और इसको हम लोग फाइनल कंटेनर में ट्रांसफ़र कर देते हैं। और जो दूसरा मेथड है जिसको हम लोग यूज़ करते हैं वो हमारा वेट गम मेथड सिंपली यहाँ पे कहलाता है। तो इसके पहले हमारा था ड्राई गम मेथड, तो वहाँ पे हम लोग जितने भी सॉलिड कंपोनेंट थे पहले वो ले रहे थे। इस प्लेस पे हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि जितने भी हमारे लिक्विड कंपोनेंट होते हैं उनको सबसे पहले हम लोग यहाँ पे आपस में अच्छे से मिक्स करते हैं और एक लिक्विड फेज को वहाँ पे सिंपली सबसे पहले फॉर्म कर लेते हैं। और जब हमारी लिक्विड फेज वहाँ पे फॉर्म हो जाती है तो फिर उसके अंदर हम लोग जो हमारा होता है कह सकते हैं कि जो हमारा होता है बाइंडिंग एजेंट उसको हम लोग इसके अंदर ऐड करते हैं और उससे एक म्यूसिलेज टाइप का हल्का सा फॉर्म कर लेते हैं, एक गाढ़ा लिक्विड टाइप का हम लोग उस प्लेस पे फॉर्म कर लेते हैं। और जब हमारा ये जो म्यूसिलेज है जब फॉर्म हो जाता है तो फिर हमारे जितने भी सॉलिड इंग्रेडिएंट हैं सर्फेक्टेंट को छोड़ के उसको फिर हम लोग यहाँ पे इसके अंदर ऐड करते हैं। और इसमें जो हमारा वहाँ पे वो सॉलिड इंग्रेडिएंट है, अब हम लोग इस प्लेस पे क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा अमाउंट जो सॉलिड इंग्रेडिएंट है उसको हम लोग अपने म्यूसिलेज में सिंपली ऐड करते जाएँगे। और यहाँ पे हम लोग जो भी उसकी मिक्सिंग है उसको वहाँ पे अच्छे से और यूनिफॉर्मली उसको मिक्स हम लोग उस प्लेस पे वो, हम लोग वो करेंगे। तो जब हम लोग उसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो फिर हमें एक जो होमोजीनियस पेस्ट है उसका फॉर्म होते हुए देखने को प्राप्त होगा। और जब हमारा होमोजीनियस पेस्ट फॉर्म हो जाएगा तो फिर जो हमारे रिमेनिंग इंग्रेडिएंट हैं लाइक हमारा सर्फेक्टेंट है और भी जो इंग्रेडिएंट है, लाइक एग्जांपल लें तो जो हमारे फ्लेवरिंग एजेंट वगैरह हैं और भी जो एजेंट हैं जो कि अभी तक छूट गए हैं, उनको फिर हम लोग उसमें ऐड कर देते हैं और एक होमोजीनियस स्मूथ पेस्ट उसका फॉर्म कर लेते हैं। तो इस तरीके से हम लोग दो मेथड्स को यूज़ करते हैं अपने टूथपेस्ट को यहाँ पे प्रिपेयर करने के लिए। तो I think so जो हमारा टूथपेस्ट है उसका इंट्रोडक्शन, आइडियल प्रॉपर्टीज़, फार्मूलेशन और मेथड ऑफ प्रिपरेशन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कहीं कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.